सो के DSR Master Course में आप सभी खास पागतें, आगे की वीडियो में हमने जाना कि aperture क्या है, कौनसी फोटोग्राफी करने के लिए कैसी setting करना, उसके बारे में मैंने step by step यापको पूरी detail के साथ समझा दिया, एनकि DSR में आप देखोगे जिसमें तीन important setting, चो आपको नहीं आता तो perfect त तो आप बड़िया फोटोग्राफी नहीं कर पातें, और आप जो भी आपके पास DSR हो, वो चाहे Nikon का हो, वो चाहे Canon का हो, वो चाहे Sony का हो, यानि कि किसी DSLR हो, या तो कोई भी DSLR हो, लेकिन आप सही तरीके से फोटोग्राफी नहीं कर पातें, तो इस वीडियो में मैं बत तो guide first हम यह समझते कि سटर स्पीड क्या है, और कि नाम सुनते हैं आपको पता चलना चाहिए कि सटर स्पीड नाम क्या सा है, जिसमें आप DSLR में देखोगे, जिसमें हमारा सटर आता है, वो किस तरके से काम करता है, और कि कितने स्पीड पे क्याम करता है, उसके बार में में जिसमें आपको पॉइंट समझा देता हूँ, आप किसी भी फोटोग्राफी करते हूँ, जिसमें कितने सेकंड में फोटोग्राफी होती है, उसको हम कहते है सटर स्पीड, वो कितने सेकंड में ओन होता है, कितने सेकंड में ओफ होता है, उसको हम कहते है सटर, और कितने स्पी तरीका से आप फोटोग्राफिक करते हो तो में आपकि फोटो क्लिक होती उसको हम कहते 17 स्ट्रस स्पिर्च कर पपेश सेट कर लिए 5.5 तो तो यहाँ पे आपने वन बैगा 1255 इस तरह के सा अपनी 6 इंट बीस्तिंग कर लिए तो 1 by 150 इस तरह के से अब आपने Sutter Safety setting कर ली इसके बाद आप आए OSO देखोगे जिसमें आप 500 भी रख शकतेs 200 भी रख सकतेs, 300 भी रख सकते इस तरह के से आप आपने ISO set कर लिया ये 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 मान लो कि यहाँ पे आपने अपेचर को यहाँ बढ़ा दिया है और आपने जू भी सटर स्पीड है उसको यहाँ पे आपने कम कर लिया यहाँ कि 1 by 120, 1 by 150 जिसमें आपने आप फोटोग्राफी देखोगे यहाँ कि ISO आपको सेटिंग नहीं करना लेकिन आपने अपेचर सेट कर लिया, सटर स्पीड सेटि के लिया सटर स्पीड आप देखोगे जिसमें आपने 1 by 20 आपने किया तो जो भी आपने 1 सेकन है उसका आपने 20 वelles जिसमें इतनी सेकन तक यहाँ पे जो भी आपका सेटिंग होगा और याप जो भी आप फोटोग्राफी करते हो वो याप पे क्लिक होगा तो उसको कहते हैं हम सट्र स्पिल उसके डिप में आप मी समझाता हूँ याण कि आपने एक सेकंड रख दिया वन बाई याप आपने सेटिंग कर लिया उसमें आपे क्या होगा जो भी आपर आपका सटर है वो याप ओन रहेगा और आपने एक पीचर सैट कर लिया या तो ISO सैट कर लिया जिसमें आप जो भी फोटोग्राफी करते हो वो याप पूरी वाइट आएगी या तो आपका सेटर आपका सर्टर आपे ओफ नहीं होगा जिसके वज़े से आपको wait करना पड़ेगा यान कि ज्यादा आपके wait करना पड़ेगा इसलिए आपके ज्यादा तर photographer क्या करते हैं 1 by 125, 1 by 116 इस तरीके से आपके set करते हैं और आपके इस तरीके से फोटोग्राफिक करते हैं जिसके वज़े से जो भी आपके उनका setter होता है वह यहाप तूरां से one होके आपके up हो जाता है जिसके वज़े से ISO और आप बचर जो भी आपके setting करते हैं वह सही तरीके से set होता है जिसके वज़े से जो भी हमारी photography वह बड़ी आती है तो आपको यह समझेना है तो Guys आपि और ज्यादे आपको dip में समझाता हो ताकि आपको और ज्यादे आपको पता जा ले मालो की आप कार रेसिंग की फोटोग्राफी करने के लिए जाते हो या तो sport फोटोग्राफी जिसमें आपको cricket होगा है फूटबॉल हो गा है इस तरी किसे आप फोटोग्राफी करते हैं जिसमें आप मुमेट जो भी है वो आप तेज है उस तरी किसे आप फोटोग्राफी करने के लिए जाते हो जिसमें आपका सटर स्पीड सेटिंग होता है वो आपको रखना है 1 by 250, 1 by 285, 1 by 289 इस तरी किसे आपकी क्लिक त्रू यानि कि जो भी आप फोटोग्राफी करते हो उसमें आप क्लिक करते हो जिसमें जो भी आपका सटर है वो आप तूरां से ओन होके ओप हो जाएगा जिसके वज़े से जो भी आपकी फोटो है वो सेकंड में आपकी फोटोग्राफी होगी उसके साथ आपक करना होगा इसी तरीके से आपको iso, setting करना होगा तब जाके आपकी जूभी पीचर है जूभी आफ'M já F qualitative करने के लिए जाते जिसमें ज्यादातर दूप है यह तो आप नइट में फ09 बर सेंट करते लिए ज्यादा% light है एं तो उसमें आपको किस तरीके से उसको आपको बढ़ाना होगा तो आपका आपे जो भी है उसका नंबर यहापको बढ़ाना होगा जिसमें आपे 10 होगा है 12 होगा है 15 होगा है इस तरह के से आपे आपको setting रखना है इसके बाद यहापे जो भी आपकी शटर स्पीड है उसको भी आपको क्या करना होगा बढ़ा रहा होगा जिसमें आपे 1 by 250, 1 by 289, 1 by 75, 1 by 275 या तो इस तरीके से आपका जूबिस स्पीड है उसको भी आपको बढ़ा रहा होगा और ISO जो भी है उसको आपको कम करना होगा जिसके वज़े जो भी आपकी फोटोग्राफी है वो सही तरीके से आदी तो आपको इस तरीके से सेटिंग करना और आपका जूबिस आपके फोटोग्राफी करने के लिए जाते हो जिसमें आपके लाइट कम है तो आपका अपिचर जो भी है वो आपको कम कर देना इसके आपको सेट करना है ताकि आपकी जूभी विच्चर क्वालेटी है वो सही तरीक से आए तो गाइज यहां पर आपका सट्रस्पीड वह है यांड कि जूभी आप फोटोग्राफी करते हो उसकी मुमेंट यहाद है तब आपकी जूभी सट्रस्पीड है उसको आपको बढ़ा तो गाइज यहां पर आप जूभी सट्रस्पीड सेट करते हो वह आपके मुमेंट के आधार पर आपके सेट होता है यहां कि ज्यादा मुमेंट है तो जूभी आपका सट्रस्पीड है उसका नंबर आपको बढ़ाना होगा और आपका जूभी आपके सट्रस्पीड है वह बाइ 125 इस तरह के से आप आपने सटर स्पीड सेटिंग कर लिए और आप जैसे ही फोटोग्राफी करोगे जैसे ही आप क्लिक करोगे और आपका सटर ओन होके ओफ हो जाएगा लेकिन जो भी आप फोटोग्राफी करते हो वो यहां पे ब्लर होगी या तो दूंदली सी हो करना होगा जो भी आपका सटर स्पीड है वो वन बाइ 225 225 या तो 289 इस तरह के से आप आपको सेटिंग करना होगा ताकि जो भी आप क्लिक करते हो वो यहां पे एक दम फाइस्ट होगा जैसे ही फाइस्ट होगा जैसे कार गुजरेगी तो तूरंसे वो कैप्चर कर लेग या तो कोई भी आप फोटोग्राफी करने के लिए जाते हो जिसमें आप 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 आएसो सेट करते हो अपेचर सेट करते हो सेट करते हो या तो आप डियासल हाथ में पकरते हो लेकिन जब तक आप प्रैक्टिस नहीं करते हैं तब तक आपको कुछी भी नहीं आएगा या आपको manual setting नहीं आएगा यार्कि आपको अलग-अलग जगा पे अलग-अलग फोटोग्रावी करना हो और आपको जूबी setting करते हो वो भी आपको अलग-अलग करनी ताकि आपको पता चले कि ISO कितना रखना है अपेचर कितना रखना है वो सब यहां पे आप जब तक प्रैक्टिस नहीं करोगे तब तक यहां पे आपको कुछ भी नहीं पता चलेगा यहां कि वीडियो तो आप देखते हो लेकिन आपको पता नहीं चलेगा जब तक आप खुझ से नहीं करोगे जब तक आप प्रैक्टिस नहीं करोगे सो गाई इस वीडियो का पड्बस यही था कि आपको सटरस्पीड कोई ब्युजिस आपको सटे शुरॉस करना है और आपको सटरस्पीड कोई भी अशालर पर आसा दाउट है, या तो आई-सओ-पैचर सटरस्पीड के बारस्पीड कोई भी तो गाइज यहां पर आपके DSLR में कोई भी आसा प्रॉब्लेम चल रहा है और आप आप घर पे हल करना चाहते तो भी यहां पर मेरे को कॉमेंड बक्स में कॉमेंड लेख सकते ताकि मैं आपके मदद कर सकते तो गाइज आप इस कोर्स में मैं बिजिक से लेके कि एडवन्स तक यहां पर सिखाने वालों कि DSLR क्या है किस तरह किस वर्क करता है किस तरह किस से शाटिंग करना किस तरह किस फोटोग्राफिक करने के लिए उसके बारे में मैं स्टेप बाइश्टेप पूरी डिटल के साथ समझाने वालों तो देखते रहे पूरी वीडियो यानिकि हर एक वीडियो देखिए ताकि आपको पता चले कि DSLR क्या है किस तरह किस सेट कर सकते कौन से फोटोग्राफिक करने के लिए कैसी सेटिंग करना वो सब यहां पर में स्टेप बाइश्टेप समझाता हूँ इसके साथ यहां पर में वह भी बताता हूँ यानिकि नेवरी के साथ तक्ते माता जी पंदे माता